Hey guys, welcome back to my channel. So guys, आप देख सकते हो मैंने अपने poco m2 pro में यहाँ पर जो है LineageOS को इंस्टॉल कर लिया है। एंड ये जो रोम है ये miatoll डिवाइसेस के लिए है, तो आप इसको Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9s, Redmi Note 9 Pro Max, Poco M2 Pro and Redmi Note 10 Lite, इन पांचों डिवाइसों में आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो आज इस रोम का रिव्यू करूंगा, साथ ही साथ आपको बताऊँ, बताऊंगा भी कि आप कैसे इसको इंस्टॉल कर सकते हो अपने फ़ोन में। एंड यहाँ पर अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे Subscribe का बटन है उसको दबा दो एंड यहाँ पर वीडियो को Like Share भी ज़रूर से कर देना। सो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर। तो गाइज मैं बता दूं कि जो LineageOS है वो बहुत पुराना कस्टम रोम है एंड यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसको माना जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है एंड एकदम आपको Pure Android UI आपको देखने को मिलेगा। लाइक कोई भी फालतू की चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी, स्टॉक एंड्रॉयड यूआई होता है ये। एंड इसमें काफ़ी ज़्यादा फीचर्स भी होते हैं, लाइक अभी आपको दिखाऊंगा मैं यहाँ पर। एंड ये जो रोम है आप देख सकते हो यहाँ पर एंड्रॉयड 14 पे यहाँ पे बेस्ड है, तो इसमें सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही हैं, कोई भी अभी तक मुझे बग देखने को नहीं मिला है। एंड सबसे बड़ी बात कि जो रोम है ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है गाइस, मतलब आपको कोई भी प्रॉब्लम आपको इसे दे, देखने को नहीं मिलेगी। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर LineageOS का जो वर्जन है वो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। एंड इसका जो सिक्योरिटी पैच है वो बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन का आपको देखने को मिल जाता है 5 अप्रैल का। एंड यहाँ पे और भी सारी चीज़ें हैं। कर्नल आपको नमस्ते कर्नल देखने को मिलता है। हालांकि ये जो कर्नल है इसका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट हाँ यहाँ पर आपका जो रोम है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से यहाँ पे चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अभी आप लोग देख सकते हो इसके जो आइकन्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लग रहे हैं देखने में, इस कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर मैंने सारी टेस्टिंग करके रख ली है, तो एक एक करके आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। तो आप लोग देख सकते हो उसका जो कंट्रोल सेंटर है, यहाँ पर जो स्टेटस बार मैं बता सकता हूँ, तो कुछ इस तरीके का आप लोग को देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर आप जो है अपनी सारी चीज़ों को अपने हिसाब से ड्रैग एंड ड्रॉप करके रख सकते हो एंड सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ भी कर सकते हो, कोई इशू वाली बात यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर ऑटो ब्राइटनेस का आपको ऑप्शन भी इस तरीके से देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर जो डार्क मोड है आप देख सकते हो बिल्कुल पिच ब्लैक डार्क है आपको देखने को इसमें मिल जाता है। एंड यहाँ पे आप इस तरीके से सेटिंग पे क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप इसमें पहुँच जाओगे। बाकी स्मूथनेस आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्मूथ है एंड जो एनिमेशंस है, जो यूआई है, कितनी बेहतरीन तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है, मतलब एकदम स्मूथ चल रहा है यहाँ पे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे डायलर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा देता हूँ एक बार कॉल लगा के। तो देख सकते हो यहाँ पर जो डायलर है वो आपको इसका डिफ़ॉल्ट डायलर देखने को मिलेगा। तो इसमें आप जो है कॉल रिकॉर्डिंग भी कर पाओगे, देख सकते हो यहाँ पर। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका जो अनाउंसमेंट है वो नहीं होगा एंड यहाँ पे आपकी कॉल जो है किसी को पता नहीं चलेगी कि आप रिकॉर्ड कर रहे हो। तो ये एक चीज़ यहाँ पर हो जाती है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैं कोई चीज़ यहाँ पर ओपन करता हूँ एंड यहाँ पे इस तरीके से आता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट कुछ इस तरीके से आप ले सकते हो डायरेक्ट यहाँ पे एंड यहाँ पे उसको मॉडिफाई भी अपने हिसाब से कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं।
एंड चलते हैं हम सेटिंग में, तो सेटिंग में कुछ इस तरीके का ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर मैं बता दूँ यार, इसकी बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। लाइक आठ से नौ घंटे का आपको स्क्रीन ऑन टाइम इसमें देखने को मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ पे वाईफाई, ब्लूटूथ, हॉटस्पॉट सारी चीज़ें एकदम परफेक्टली यहाँ पे काम कर रही हैं, कोई भी आपको इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे कनेक्टेड डिवाइस का इस तरीके से ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे देख सकते हो बैटरी आपको दो दिन एक घंटा देखने को मिल रहा है, अभी फिफ्टी सिक्स परसेंट ही है। तो अगर आप इसको नॉर्मल यूज़ करोगे तो एक दो दिन से ज़्यादा भी ये चल जाएगा। अगर नॉर्मली बस कॉल वॉल यू आपको एक्सेप्ट करना है एंड सारी चीज़ें हैं तो आपको बैटरी बैकअप बहुत ही बेहतरीन इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। साउंड एंड वाइब्रेशन में ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, जो अपने हिसाब से आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। कोई भी फालतू के एक्स्ट्रा चीज़ आपको देखने को मिलेगी, जितना आपको यूज़ करना बस उसी वही सेटिंग देखने को मिलेगी। इसलिए एकदम प्योर एंड्रॉयड है, इसी वजह से इसमें कोई फालतू की चीज़ें नहीं है, इस वजह से लोग इसको पसंद भी करते हैं। तो देख सकते हो डिस्प्ले में कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, जिसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। डार्क थीम अगर मैं ऑन करता हूँ तो आप लोग देख लो, मतलब बिल्कुल यहाँ पे डार्क हो चुका है एंड काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बेहतरीन लग रहा है। एंड आप स्मूथनेस देखो यार, मतलब यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है, बट यहाँ पर जो स्मूथनेस है बहुत ही नेक्स्ट लेवल की आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे नाइट लाइट का ऑप्शन है एंड सारी चीज़ें इस तरीके से आपको देखने को मिलती हैं। स्क्रीन सेवर का क्लॉक आप क्या रखना चाहते हो, स्क्रीन सेवर का क्लॉक आपको किस तरीके का रखना है, तो यहाँ पर आप इसको आके अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करके रख सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। वॉलपेपर एंड स्टाइल्स में जाएंगे तो एंड्रॉयड फोर्टीन के जो भी फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं वो सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर इसको आके इस तरीके से सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पे अदर कलर्स, यहाँ पे वॉलपेपर कलर्स, यहाँ पे डार्क थीम एंड यहाँ पर चेंज वॉलपेपर का भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर पे आके आप जो है वॉलपेपर्स भी इस तरीके से चेंज कर सकते हो। लाइक देख सकते हो कुछ इस तरीके के वॉलपेपर्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक्सेसिबिलिटी में ये सारे ऑप्शंस हैं, तो आप एक बार चेकआउट ज़रूर से कर सकते हो। प्राइवेसी सेटिंग्स, यहाँ पे जो सिक्योरिटी के ऑप्शन, यहाँ पर फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक सारी चीज़ें अच्छे से काम कर रही हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी सिस्टम में आप जाओगे तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। स्टेटस बार पे आप जा करके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप जो है नेटवर्क ट्रैफिक मॉनिटर ये सारी चीज़ें आप लगा सकते हो, जैसे कि यहाँ पर कितना स्पीड आ रहा है वो सारी चीज़ें हैं। तो कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है ये सारी चीज़ें। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो और भी सारे ऑप्शन हैं, जेस्चर एंड सारी चीज़ें। तो कुछ इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। बाकी कैमरा का यहाँ पे आपको बता दूँ तो कैमरे में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, जो कि यहाँ पर स्टॉक कैमरा आपको देखने को मिल जाता है। इसमें एक म्यूज़िक प्लेयर भी आपको देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कोई भी इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल जो सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट काम कर रही हैं, आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर अगर मैं इसको ऑन करता हूँ एंड यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो देख सकते हो वाइड वन एल वन आपको देखने को मिलता है। तो एच डी कॉन्टेंट आप आराम से देख पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। और मैं आपको बता दूं, अगर ये कैमरा आपको पसंद नहीं है तो ओपन कैमरा का यूज़ कर सकते हो, या फिर आप गूगल कैमरा का भी यूज़ कर सकते हो आप अपने हिसाब से, कोई भी इशू की बात यहाँ पर नहीं है गाइस। ओके, यहाँ पर अगर मैं एंटूटू स्कोर की बात करूँ तो एंटूटू स्कोर आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो दो लाख यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिलता है। तो एंटूटू स्कोर यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं आया, लेकिन बेकार भी नहीं है, आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, कोई भी इशू की बात नहीं है गाइस। ओके, एंड यहाँ पे अगर हम गैलरी में जाते हैं तो यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ कि जो सी पी यू थ्रॉटलिंग है आप देख सकते हो, no C P U thermal throttling detected, like एकदम बिल्कुल यहाँ पे कोई हीट वीट आपका फ़ोन ज़्यादा नहीं होगा एंड यहाँ पे थ्रॉटल भी नहीं होगा सी पी यू, तो काफ़ी अच्छे तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो गाइस। तो कुछ इस तरीके से सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, जिसको आप का, काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीज़ें काम कर रही हैं। यहाँ पे ऑडियो इफेक्ट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जिसमें आप आकर के अपने बेस एंड यहाँ पर सारी चीज़ें को कस्टमाइज़ कर सकते हो एंड यहाँ पे देख सकते हो इसको ऑन ऑफ इस तरीके से कर सकते हो। तो ये जब आप अपने जब ईयरफोन लगाओगे या ब्लूटूथ लगाओगे तो उसमें ये चीज़ें बहुत अच्छे से पता चलेंगी कि किस तरीके से ये चीज़ काम कर रही है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको इस तरीके से देखने को मिल जाते हैं गाइस। बाकी कैलकुलेटर आप देख सकते हो, इसकी यूआई थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगी। यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन लग रहा है देखने में। तो ये सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट काम कर रही हैं, आपको कोई भी इशू नहीं आएगा इसको यूज़ करने में। अगर आपको यूज़ करना है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको दूसरा रोम पसंद है तो आप दूसरा यूज़ कर सकते हो। बाकी ये जो रोम है यार बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी लैग वैग बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर यूआई बहुत ही स्मूथली चल रही है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से था। इस रोम का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। एंड यार चैनल को Subscribe करो गाइज, आप लोग जल्दी से सेवन के पहुँचाओ यार गाइज, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है एंड अभी तक हम लोग सेवन के क्रॉस नहीं किए हैं। ओके गाइज, एंड आपको और भी सारी वीडियोज़ ऐसी मिलती रहेंगी अच्छी अच्छी, तो चैनल को Subscribe करना एंड वीडियो को Like Share भी ज़रूर से कर देना। सो आज के लिए इतना ही, thanks for watching and please subscribe my channel and take care all of you. Okay bye bye guys.